जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत करता हूं आपके अपने भाई के यूट्यूब चैनल prediction राजा में। दोस्तों अभी हम बात करेंगे वीवो प्रो कबड्डी का जो मुकाबला खेला जाएगा Haryana Steelers versus Tamil Thalaivas के बीच में, इसको लेके हम डिटेल्स में देखेंगे, परखेंगे, फिर हम बात करेंगे अपनी Fantasy टीम को लेके। आपको मैं वीडियो के स्टार्टिंग में ही बोल दूं, अभी जो हम देखेंगे वो अपना एक डेमो टीम होगा। फाइनल टीम में जो भी बदलाव होगा उसका अपडेट आपको सिर्फ और सिर्फ मेरा टेलीग्राम चैनल पे मिलने वाला है। टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए आपको एक छोटा सा काम करना होगा। आप इसी वीडियो के चले जाइएगा कमेंट सेक्शन में और सबसे टॉप कमेंट में आपको देखने को मिलेगा मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक। उसके ऊपर क्लिक करके आप सभी भाई को टेलीग्राम चैनल से जरूर ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि दोस्तों आफ्टर लाइनअप आपको जो कुछ भी अपडेट मिलेगा वो आपको यहीं पे देखने को मिलेगा। दूसरी बात, अगर आप मान लो कहीं भी लीडर बोर्ड कंटेस्ट ज्वाइन करते हो, वहाँ पे आप पीछे हो गए हो, तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपको ग्यारह बारह अक्टूबर से जो है एक धमाकेदार लीडर बोर्ड दिखने वाला है। कहाँ पे? चॉइस इलेवन पे, पता ही होगा। उसके जो है वो ब्रांड एम्बेसडर है मंजीत चिल्लर। वहाँ पे आपको दिख जाएगा फर्स्ट रैंक पे जो आएंगे उसको डेढ़ लाख रुपया, सेकंड रैंक पे जो आएंगे उसको एक लाख रुपया, थर्ड पे आएंगे उसको पचास हज़ार, फोर्थ पे आएंगे तीस हज़ार, फिर बीस हज़ार, पंद्रह हज़ार और ग्यारह से लेके पंद्रह रैंक वाले को दस दस हज़ार रुपीज़ मिलने वाला है। तो यहाँ पे आप लोग जरूर लीडर बोर्ड कंटेस्ट को ज्वाइन कीजिएगा। मिनिमम आपको एक टीम से कंटेस्ट ज्वाइन करने हैं, जो कि आप नॉर्मली कर ही लेते हो। उसका मैंने लिंक ऑलरेडी टेलीग्राम पे दे रखा है। उसके बाद दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी चॉइस इलेवन का लिंक दे दूंगा। अगर आपने अभी तक यहाँ पे खेलना स्टार्ट नहीं किया है तो आप बहुत देरी कर दियो दोस्तों, फटाफट जाइए चॉइस इलेवन पे खेलना स्टार्ट कर दीजिए। अब यहाँ पे हम बात करेंगे विनिंग परसेंटेज को लेकर, तो मेरे अकॉर्डिंग हरियाणा की टीम फेवरेट होंगी और इसके विनिंग चांसेस आपको दिख जाएंगे अठहत्तर परसेंट के आसपास। बात करूँ तमिल थलाइवाज को लेकर तो इसके विनिंग चांसेस आपको यहाँ पे दिखेंगे महज बाईस परसेंट के आसपास। इनको जो सबसे बड़ा झटका लगा वो पवन सहरावत के रूप में, मोस्ट प्रोबेबली वो इस मैच से मिस आउट रहेंगे। अगर वो खेलते हैं तब फिर आप ये समझ जाना कि तमिल थलाइवाज हरियाणा स्टीलर्स को अच्छे खासे टक्कर देते आपको नजर आ सकते हैं। लेकिन जिस तरीका का उनको इंजरी हुआ है, मुझे नहीं लगता है कि वो जल्द बैक करेंगे। अब दोस्तों आइए हम देखते हैं यहाँ पे दोनों टीम अपना लास्ट मैच कैसे खेल के आ रही है। तो हरियाणा स्टीलर्स अपना लास्ट मैच खेल के आ रही है बंगाल वॉरियर्स के साथ। बंगाल वॉरियर्स जो कि एक अच्छा टीम है, उसको आप कह सकते हो कि वन साइडेड फैंटी दे दी थी। यहाँ पे मीतू महेंद्र सिर्फ डाले थे महज सात रेड, जहाँ पे उनको एक पॉइंट्स मिला हुआ था, वो भी दोस्तों टच पॉइंट्स का, बाकी टैकल में ये अटेम्प्ट लेते ही नहीं है। लेकिन आपके लिए इस मैच में एक मैजिक वाले पिक बन सकते हैं, रीजन मैं आपको बताऊंगा वीडियो के आगे। बात करें यहाँ पे तो मोहित आपको दिख जाएंगे राइट कवर खेलते हुए। वहाँ पे उनको जो है पिछले मैच में छः टैकल अटेम्प्ट लिए हुए थे, तीन कामयाब रहे थे, तीन अनसक्सेसफुल रहा था। टोटल इनके पास तीन पॉइंट्स था, जहाँ पे इन्होंने सुपर टैकल में एक भी अटेम्प्ट नहीं लिया हुआ था। बात करेंगे इनसे नीचे आपको दिख जाएंगे जयदीप कुल, कुलदीप, इसको कह सकते हो बेहतरीन प्लेयर है, लेफ्ट कवर आपको खेलते नजर आ जाएंगे। आप इससे इस मैच में बहुत ज़्यादा उम्मीद कर सकते हो, वो भी मैं आपको मैच पे ले जाऊंगा, समझा दूंगा दोस्तों। यहाँ पे इन्होंने टोटल तीन टैकल्स अटेम्प्ट लिया था, दो सक्सेसफुल एक अनसक्सेसफुल। सुपर टैकल इन्होंने एक भी नहीं किया हुआ था, दो इनको पॉइंट्स मिला हुआ था टोटल, वो भी दोनों टैकल के रूप में। नीचे आपको मैं आपको यहाँ नीचे दिखा दूँ आप लोगों को, तो यहाँ पे तीसरा जो प्लेयर आपको दिखेगा वो दिखेगा यहाँ पे मंजीत, चौथे प्लेयर दिख जाएंगे जो कि पिछले मैच में हमारे वीसी थे और इस मैच में हमने धमाकेदार विन भी किया हुआ था दोस्तों। दुनिया के कैप्टन मनिंदर थे, हमने जयदीप कुलदीप को दिया हुआ था। दुनिया ने बंगाल को फेवरेट मान मान के टीम में तैयार किया था, हमने यहाँ पे हरियाणा स्टीलर्स को फेवरेट मान के टीम तैयार किया हुआ था। बात करेंगे मंजीत को लेके, तो इन्होंने टोटल ट्वेंटी वन रेट्स किए हुए थे दोस्तों, जहाँ पे बारह सक्सेसफुल रेट, दो अनसक्सेसफुल, सात एम्प्टी रेट डाले थे। टैकल इन्होंने दो अटेम्प्ट किया हुआ था, एक सक्सेसफुल एक अनसक्सेसफुल रहा था। जहां पे टच पॉइंट को लेके बात कर ले, पंद्रह टच पॉइंट, तीन बोनस पॉइंट और एक यहाँ पे इनको जो है टैकल पॉइंट भी मिला हुआ था। इससे नीचे बात करेंगे आपको दिख जाएंगे नितिन रावल, पिछले मैच में अनएक्सपेक्टेड खेल गए थे दोस्तों, सात टोटल रेट्स किए हुए थे, जहां पे दो सक्सेसफुल रेड, एक अनसक्सेसफुल रेड, चार एम्प्टी रेड डाले थे। टोटल टैकल्स को लेकर बात कर ले, तीन किए थे, एक सक्सेसफुल, दो अनसक्सेसफुल और एक जो किए थे वो सुपर टैकल सामने वाले टीम को दाग दिए थे। बात करेंगे उससे नीचे तो आपको दिख जाएंगे मोनू, जो कि राइट कॉर्नर पे खेलते हैं, आपको दिख जाएंगे। ये मोनू जो पटना वाले हैं वो मत समझना, ये मोनू दूसरा है, ठीक है ना। यहाँ पे उन्होंने टोटल चार टैकल अटेम्प्ट, चार टैकल्स किया हुआ था, दो सक्सेसफुल टैकल, दो अनसक्सेसफुल टैकल, जीरो यहाँ पे सुपर टैकल इन्होंने किया हुआ था। इससे नीचे आओगे तो आपको दिख जाएंगे यहाँ पे जोगिंदर नरवाल, जो कि खेलते हैं लेफ्ट कॉर्नर पे, बहुत ही अच्छे डिफेंडर हैं, लेकिन आप कह सकते हो कि एज भी एक नंबर होता है, काफ़ी एजेड प्लेयर हैं। दूसरी बात, इन्होंने तीन टैकल अटेम्प्ट लिया हुआ था, तो तीनों का तीनों अनसक्सेसफुल था और रेडिंग में तो ये करते ही नहीं है। अब बात करेंगे सब्सटीट्यूट के लिस्ट में, वहां पे आपको दिखे थे पिछले मैच में हर्ष, राकेश नरवाल, अंकित, सनी, प्रपंजन और विनय। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या रहा था, यहाँ पे बिना रेडिंग करने आए हुए थे, इन्होंने जो है टोटल अपना पांच रेड किए हुए थे, जहाँ पे दो सक्सेसफुल रेड रहे थे, दो अनसक्सेसफुल, एक एम्प्टी रेड किए हुए थे। उससे ऊपर आओगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा सनी, उन्होंने कुछ खास किया नहीं था दोस्तों, एक टैकल अटेम्प्ट किया था वो भी अनसक्सेसफुल रहा था। उससे ऊपर आओगे अंकित आपको दिख जाएगा, एक टैकल अटेम्प्ट किया अनसक्सेसफुल रहा था। राकेश नरवाल यहाँ पे दो रेड किए थे, एक एक सक्सेसफुल रेड रहा था, बाकी ये टैकल्स में आजमाइश नहीं किए हुए थे। हर्ष यहाँ पे आए हुए थे, एक टैकल किए, वो दोस्तों इनका अनसक्सेसफुल रहा था। अब आइए हम बात करते हैं सामने वाले टीम को लेके। सामने वाली टीम कौन सी होंगी, वो होंगी दोस्तों यहाँ पे तमिल तलावाज, जो कि गुजरात के साथ टाई मुकाबला खेल के आ रही है। वो तमिल तलावाज जो प्रदीप नरवाल, प्रदीप नरवाल ने दोस्तों पवन आंधी शेरावत को स्टार्टिंग में ही खो दिए थे, स्टार्टिंग में इंजर्ड हो गए, तो उसके बाद तमिल तलावाज ने बेहतरीन रूप से बैक किया हुआ था। नरेंद्र होशियार रहे थे पिछले मैच के, एक बेहतरीन पैकेज इनके बहुत तगड़े पिक हुए थे, पैकेज नहीं करेंगे दोस्तों, वो बेहतरीन आपको लेफ्ट रेडर, रेडर दिखे होंगे पिछले मैच में, अच्छा खासा खेल गए थे। अगर हम बात करेंगे यहाँ पे अजिंक्य पवार को लेके, इन्होंने टोटल दोस्तों यहाँ पे रेड किया था बारह, तीन सक्सेसफुल रेड रहा था, दो अनसक्सेसफुल रेड और यहाँ पे सात एम्प्टी रेड डाले थे। टैकल में दो दफा आजमाइश किए, लेकिन इनको हाथ कुछ नहीं लगा, तीन टच पॉइंट था इनको। लेकिन इस मैच में इनके लिए दिक्कतें क्या हैं, ये हो या फिर नरेंद्र होशियार हो, दोनों के लिए दिक्कत क्या होगा दोस्तों, दोनों लेफ्ट रेडर हैं। लेफ्ट जो आप देखोगे ना सामने वाले हरियाणा को टीम की तरफ से, तो वो उनका जो है लेफ्ट कॉर्नर, राइट कॉर्नर देखोगे, जब राइट कॉर्नर वहां पे मोनू दिख जाएंगे, वो थोड़े से वीक पॉइंट कर सकते हैं। लेकिन जब लेफ्ट कवर के ऊपर ध्यान दोगे ना, वहां पे आपको दिख जाएंगे जयदीप कुलदीप, और जयदीप अपने आप में बहुत ब्रांड वाले प्लेयर हैं, तो मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे आराम से अजिंक्य पवार पॉइंट्स लेके आएंगे। सेम अगर नीचे जाएंगे तो नरेंद्र होशियार को लेके भी दोस्तों यही चीज़ लागू होने वाला है।
फिर आपको दिखेंगे एम अभिषेक, इन्होंने टोटल सात टैकल किया था, तीन सक्सेसफुल चार अनसक्सेसफुल टैकल। उसके बाद आपको दिख जाएंगे मोहित जो कि लेफ्ट कवर खेलते हैं, एक यहाँ पे इन्होंने जो है पॉइंट्स लिया हुआ था, चार पांच टैकल में एक सही किए थे, बाकी चार अनसक्सेसफुल था। नरेंद्र होशियार को लेके बात कर लेंगे, उन्नीस रेड दागे थे, क्यों दागे थे? प्रदीप पवन सेहरावत दोस्तों वहाँ पे इंजर्ड हो गए थे, इस वजह से जहाँ पे नो सक्सेसफुल रेड किए थे, तीन अनसक्सेसफुल टैकल एक किए हुए थे जहाँ पे इनको कामयाबी नहीं मिला था। टोटल पॉइंट्स को लेके बात कर ले, दस किए थे, पांच टच पॉइंट और पांच बोनस लेके आए थे। नीचे पवन सेहरावत लेके बात ही नहीं करेंगे, इंजर्ड हो गए थे। सागर को लेके बात कर लें, इस टीम का नहीं दोस्तों, इस पीकेएल का सबसे बड़े डिफेंडर में से एक नाम है इनका। और वहां पे देखिएगा तीन टैकल अटेम्प्ट्स लिए थे, एक भी इनका कामयाब नहीं हुआ था। बात करेंगे इनसे नीचे तो आपको दिख जाएंगे साहिल गुलिया, ये हमारे बहुत तगड़े डिफरेंशियल पिक पिछले मैच में साबित हुए थे। आपको दिख जाएंगे लेफ्ट कॉर्नर पे खेलते हुए, इन्होंने दोस्तों टोटल चार टैकल किया हुआ था। इनके ऊपर अगर ध्यान दोगे तो टोटल आठ टैकल इन्होंने जो है वो लगाए थे, जहां पे चार सक्सेसफुल रहा था, चार अनसक्सेसफुल रहा था। अगर बात करेंगे डिफेंडर मीन्स सब्स्टिट्यूट के लिस्ट में, यहाँ पे इनके तरफ से आपको दिखेंगे हिमांशु जो कि लेफ्ट कॉर्नर खेलते हैं। टोटल इन्होंने दोस्तों दस रेड किया हुआ था। यहाँ पे आपको दिख जाएंगे चार सक्सेसफुल रेड, एक अनसक्सेसफुल रेड, टोटल पांच एम्प्टी रेड डाले थे। और यहाँ पे टैकल इनको कुछ भी कामयाबी नहीं मिला था। और कल के मैच में मुझे लगता है कि आपके लिए बहुत तगड़े जीएल मिनी जीएल के डिफरेंशियल पिक बन सकते हैं हिमांशु। अब दोस्तों आइए हम बात करते हैं अपनी Fantasy टीम को लेकर। तो अगर हम बात करेंगे रेडिंग सेक्शन में तो आपके लिए मंजीत एक मस्ट पिक हो जाएंगे। और अगर हम बात करेंगे दूसरे हरियाणा के रेडर तो मीतू महेंद्र आपके लिए इस मैच में अच्छे पिक बन सकते हैं। रीजन क्या है ना कि मीतू डालेगा वैसा राइट से रेडिंग करेगा, ठीक है ना, और राइट से जब रेडिंग करेगा तो इसके सामने कौन होगा, लेफ्ट कॉर्नर पे आपको दिख जाएगा यहाँ पे साहिल गुलिया, जो कि एक ऐसा प्लेयर है ना, ये रिस्क लेता है दोस्तों, जाके मारेगा। अब जाके मारेगा तो मुझे कहीं ना कहीं लगता है कि मीतू इसका फायदा उठा सकता है। और सामने दिखेंगे अभिषेक, ये भी जो दोस्तों आगे से बढ़ के खेलना चाहते हैं, तो एक ऐसा डिफेंडर सेक्शन है जो कि झपट्टा मारेगा सामने वाले प्लेयर पे, तो इसका फायदा मीतू को मिल सकता है। तो मैं तो रिकमेंड करूंगा अगर आप रिस्क अफोर्ड कर सकते हो मीतू के ले लीजिए। उसके बाद आपको दिखेगा अजिंक्य पवार, जो कि दोस्तों लेफ्ट से रेडिंग करते नजर आ जाएंगे। लेकिन जब ये रेडिंग करेंगे तो यहाँ पे आपको एक चीज ध्यान रखना है कि हरियाणा का आपको दिख जाएंगे राइट कॉर्नर पे, यहाँ पे आपको दिख जाएंगे मोनू। और अगर यहाँ बात करेंगे लेफ्ट कवर को लेके तो यहाँ पे दोस्तों आपको जयदीप कुलदीप दिखेगा। तो मुझे नहीं लगता कि जयदीप कुलदीप के सामने से पॉइंट्स लेना किसी के लिए भी आसान रहने वाला है। आप मिनी जीएल जीएल में जरूर अजिंक्य पवार को ट्राई कीजिएगा। उसके अलावा मुझे यहाँ पे कोई अच्छा पिक नजर नहीं आ रहा है। अगर स्टार्टिंग सेवन में प्रपंजन या फिर विनय में से कोई एक रहता है मीतू के जगह पे तो हम उसको लेके जा सकते हैं, या फिर दोस्तों राकेश नरवाल भी स्टार्टिंग सेवन में होंगे तो हम उसको बैक कर सकते हैं। बाकी आप लोग जो है पवन सहरावत मुझे नहीं लगता लगता है खेलेंगे, अगर खेलेंगे तो, तो, तो ऐसा आंख बंद करके मेरे कैप्टन बीसी के पिक हो जाएंगे।
उसके बाद आपको यहाँ पे दिखेंगे एन होशियार। एन होशियार को लेकर मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ। सामने की टीम में हरियाणा के तरफ से आपको दिखेंगे भाई साहब, यहाँ पे मोनू, यहाँ पे जयदीप कुलदीप और जोगिंदर नरवाल। तो आप मैक्सिमम केस में मान के चलो कि जयदीप कुलदीप इनको निपटा देंगे। दूसरी बात, ये आपको टैकल बिल्कुल करते नजर नहीं आएंगे, तो जो टैकल करेंगे वह हिमांशु। तो आपके लिए जो बहुत अच्छे पिक बन सकते हैं, राइट की तरफ से खेलेंगे हिमांशु, और हिमांशु के सामने कौन होगा दोस्तों, जोगिंदर नरवाल, मोहित। मोहित एक कड़ी टक्कर दे सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि हिमांशु यहाँ पे जोगिंदर नरवाल को परेशानी में डाल सकते हैं। दूसरी बात, यहाँ पे इनको दिखेगा मोनू। अब ये ये दो कमजोर कड़ी आपको दिखेगा हरियाणा का, जिसको जिसका अच्छा खासा फायदा उठा सकता है हिमांशु, ठीक है ना। इस वजह से मैंने हिमांशु को अपनी टीम में जगह दिया हुआ है। बाकी नितिन रावल को भी आप लोग लेके जा सकते हो। बात करो डिफेंडर में, जयदीप कुलदीप तो मैं जरूर लूंगा, क्योंकि मैंने अजिंक्य पवार और दोस्तों सामने से नरेंद्र होशियार को ड्रॉप किया हुआ है और वो दोनों को टैकल करेगा जयदीप कुलदीप। सागर कृष्णा हमारे लिए मस्ट पिक हो जाएंगे, इसको हम जरूर लेके जाएंगे। और यहाँ पे अगर आप ध्यान दोगे ना तो हरियाणा दो राइट रेडर को अगर खिलवाता है, मीतू को और मंजीत को, तो यहाँ पे जो है आपके लिए अच्छे खासे पिक बन सकते हैं साहिल गुलिया। लेकिन मैं फिलहाल साहिल गुलिया को अपनी टीम में जगह नहीं दे पा रहा हूँ। आप जरूर से साहिल गुलिया को बैक कर सकते हो। अगर दो राइट रेडर किसी भी टीम से खेलता है तो साहिल गुलिया के पास एक अपॉर्चुनिटी क्रिएट होगा डिफेंडर में पॉइंट्स निकालने का। सेम अभिषेक आपको दिख जाएंगे दोस्तों यहाँ पे खेलते हुए लेफ्ट कवर पे, जहाँ पे चांसेस अच्छा होगा क्योंकि सामने वाले टीम में दो राइट रेडर हैं, तो अभिषेक के पास जो है वो टैकल करने के अच्छे खासे चांसेस हो जाएंगे। मैंने यहाँ पे एम हुड्डा को अपनी टीम में जगह दिया हुआ है। तो मैंने कुछ ऐसा पाँच दो का कॉम्बिनेशन लिया हुआ है जहाँ पे मैं एम हुड्डा, जयदीप कुलदीप को इस वजह से लिया हूँ क्योंकि मैंने सामने वाले किसी भी लेफ्ट लेफ्ट रेडर को नहीं लिया हुआ है। अगर मैं लेफ्ट रेडर को लेता तो मैं जरूर यहाँ पे या तो एम हुड्डा को, जयदीप कुलदीप तो होता ही, एम हुड्डा को जरूर मैं उस कंडीशन में ड्रॉप कर सकता था। आप कुछ बड़े रिस्क अगर मिनी जीएल जीएल में लेना चाहो तो एम हुड्डा के जगह पे आप लोग यहाँ पे साहिल को ले लीजिएगा और यहाँ पे दोस्तों आप ऑलराउंडर में नितिन रावल को ट्राई कर सकते हो। लेकिन आप अगर किसी भी टीम का एक भी रेडर नहीं लोगे तो वैसा वहाँ पर आपका टीम जो है कहीं ना कहीं कमी आपको देखने को मिल सकता है वहां पे, ठीक है। अगर हम बात करेंगे फाइनल टीम प्रीव्यू को लेकर तो मैंने रेडिंग से लिया है मंजीत को, फिर मीतू महेंद्र को मैंने लिया है, हिमांशु को मैंने लिया हुआ है ऑलराउंडर से, सागर को मैंने लिया है, फिर दोस्तों उसके अलावा एम हुड्डा, मोहित और जयदीप कुलदीप को अपनी टीम में जगह दिया हुआ है। बात करूं कैप्टन वीसी को लेकर तो मेरे अकॉर्डिंग मंजीत हो जाएंगे आपके अच्छे कैप्टन वीसी के पिक, उसके अलावा मीतू महेंद्र हो जाएंगे, जयदीप कुलदीप हो जाएंगे, सागर और मोहित। ये पांच ऐसे हैं जिसको आप लोग कैप्टन वीसी दे के जा सकते हो। फिलहाल मैंने अपने स्मॉल लीग के टीम में मंजीत को कैप्टन दे रखा है, जयदीप कुलदीप को बीसी दे रखा है। ऐसा भी हो सकता है कि मैं अपने फाइनल टीम में कैप्टन वीसी अपोजिट करते आपको नजर आ जाऊं। उम्मीद करता हूं ये छोटा सा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए।